दो साल की बच्ची के सांस नली में फसे कंकर को निकाल कर S.R. Hospital and Research Center के चिकली के डॉक्टरों दोरा उसे नया जिवन प्रदान किया गया है। बच्ची को गंबीर अवस्था में अस्पताल लाया गया था जहां डॉक्टरों की टीम दोरा अत्याधुनिक उपकरोनों की मदस से स्वास नली में फसे कंकर को निकाला गया जिसे बाद में दिश्चार्ज कर दिया गया है। वर्षी पुत्री दचिका की श्वास नली में खेलते वक्त एक बड़ा कंकर फस गया था जिससे बच्ची की नाक में सूजन होने के साथ ही दर्द बढ़ने के अलावा सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। परिजन बच्ची को ततकाल दूसरे अस्पताल लेकर गए लेकिन बच्ची की नाजुक स्थिती को देखते हुए किसी भी अस्पताल द्वारा बच्ची का इलाज नहीं किया गया। जिसके बाद परिजन दूर्ग में अपने रहने वाले रिष्टेदार की मदर से बच्ची को स्वांस नली के अंदर तक पहुँचे कंकर को बाहर निकाला। बच्ची के परिजन ने अस्पताल प्रवंधन का आभार जताते हुए अपने प्रतिक्रिया दी। इसर वाले रिष्टेदार की में अधिक्चे बाहर जताते हुए अधिक्चे को स्वांस नली के अश्पताल प्रतिक्रिया दूर्वंधन का आभार जताते हैं। को लेकर जानकारी दी। कि इस अस्पताल के बारे में जानकारी नहीं है। इसी संदर में गत कल की बात है, दो साल की एक बच्ची आई थी, जो खेलते खेलते नाक में कंकड़ फस गया था, सांस की तकलिफ हो रही थी और नाखुन भी थोड़ा नीले पड़ रहे थे, ऐसी परिस्तिती में उसके गाउं से उसके माबाब ले के आये थे और काफी चिंतित भी थे। हमारे यहाँ सारे प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध हैं, चाहे एमर्जेंसी हो, चाहे रूटीन हो, कितने भी कम समय में सारे डॉक्टर्स तुरंत उपलब्ध होते हैं, और हमें यह बड़ी खुशी है कि मरीच के यहाँ पहुचते, एक घंटे के अंदर उसके कंकड को निकाल दिया गया और उसके सांस में तुरंत उनको राहत भी मिली। इससे परिजन भी काफी सेटिस्वाइट थे और बच्चे की जान भी बच गई। थोड़ा अगर देर होता तो हो सकता तो पत्तर और गंबीर रूप से अंदर जाके फेपड़ों में फसता तब मुश्किल हो सकती थी। लेकिन इस परिस्थिती को आने से पहले ही हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर्स ने एक घंटे के अंदर मरीज जब पहुंचा उसके एक घंटे के अंदर उस कंकर को निकाल दिया। नमस्कार, मैं डॉक्टर पवन देश्मुक, निश्चेतना तता ICU विबाग प्रमुक, ASR उस्पिटल चेकली दुर्ग। बच्ची जब हमारे पास आई तब थोड़ी स्थीती उसकी घंबीर थी, कंकर अंदर फस गया था, थोड़ा सा खून भी बहरा था, नाक और मुह में सूजन आ गई थी, ऐसे अवस्था में उसको बेहोश करके नाक का कंकर निकालना एक बड़ा चैलेंज था, परंतु हमार हमारी टीम ने तुरंत एक्षन लिया, हमारे एंटी विवाग प्रमुग डॉक्टर अंकिता ने और मैं स्वयम निश्चेतना विशेशग्या, डॉक्टर पवन, हमने ओटी में लेके बिहोश करके उसकी नाक में से कंकर निकाला, आज बच्ची पुर्णताहा स्वस्त है औ और हस्पताल से डिच्चार्ज हो के घर जा रही है, धन्यवाद. और उसको सांस में फिर बहुत तकलीब होने लगी, बच्चे को खेरागड अस्पताल फिर और विभिन अस्पताल होते हुए दूर्ग के जिल अस्पताल भी जाया गया, वहां पर उसका इलाज करने से रिफ्यूज कर दिया गया, अंज़ताह उसे एसार हास्पितल चिकली दूर्ग में लाया गया, तो उसको हमारी टीम ने तुरांत उसको ओटी में सिफ्ट करके, विभिन मतलब क्या होते हैं, एनिशितिया विशेशक गया, और इन्टी विशेशक के मदद से बच्चे का कंकड जो है, वो बाहर निकाला गया और बच्चा फिर स्वस्त हुआ, ब मनोहर आदी की उलेखनी भूमिका रही, अस्पताल के चेर्मन संजय तिवारी ने सभी डॉक्टर्स एवं स्टाफ की सराना करते हुए कहा कि, सभी देव दूतों के ततकाल सेवाएं प्रदान करने से एक मासूम की जान बच गई, ग्रेंडेशियन न्यूस के लिए संजय द बच्टर्स एवे